है अगर आपको पेट की समस्य अभी अभी होना स्टार्ट हूए है आपको अभी अभी कब्ज की सिकायत होने लगी है 15 दिन हुए हैं या 20 दिन हुए हैं या वहने भर हुआ है तो आपको कब्ज के समस्या पुरी तरीके से ठीक हो सकती है पुराने कब्ज को ठीक होने में टाइम लगता है जब भी आपको कब्ज होता है चाहे पुराना कब्ज हो आपको या फिर नाया कब्ज हो आपकी विमारी पुरानी हो कब्ज़गी में पहुत ज़्यादा बनती है कोछ भी खाता है या पीता है तो खाना सही से नहीं पच्छता है कई बार लूज मोशन होने लगते हैं खाना सही सिना पचने के कारण चेस्ट में बहुत ज्यादा दर्द होता है मतलब सीने में दर्द लगातार बना रहता है खटी खटी कई बार डकारें आती हैं मुँमें एकदम पानी सब भर जाता है कई बार गले में भी दिक्तत होने लगती है खटी डकार के करण गले में भी दर्द होने लगता है कई बार सेर में दर्द होने लगता है भुग पुरी तरह से चली जाती है आपका पेट कई दिन तक साफ नहीं होता है आप हपते में एक बार मोशन करने जाते हैं या फिर दोट से तीन दिन में एक बार आप मोशन करने जाते हैं आपका मल एकदम गाड की रूप में निकलता है एकदम गोली की रूप में निकलता है आपका पेट कमी साफ नहीं होता है एक बार में आपको दिन में कम से कम तीन से चार बार जाना पड़ता है दिन में आप तीन से चार बार भी जाते हैं उसके बाद भी आपका पेट साफ नहीं होता है आपको ऐसा लगता है कि आपको फिर से जाना है मल त्यागने के लिए और आपको हमेसा लगता रहता है मिéger आपको कभी साफ नहीं होता है धीरे-धीरे करके आपके भूख लगने के कारण आप दिन पर धिन दुबल्न होते जाते हैं और आपको पेड की समस्या लगातार बढ़ती जाती है और पेट सही से साफ ना होने के करण आपको बहुत ज़्यादा वेचेनी होती है, बहुत ज़्यादा घबराहट होने लगती है, वीकनेस आने लगती है, हाथ पैर में दर्द होने लगता है और सही से पेट ना साफ होने के कारण आपको पेट की आने दूसरी बिमारिया होना है, स्टार्ट हो जाती है, कई बार आपको बावसीर हो जाता है, या फिर आपको अलसरेटिव कॉलाइटिस हो जाता है, या फिर आपको कोई दूसरी आने बिमारी हो जाती है, पेट साफ ना कारण बेड़ साहथए है कि ये भी है जंक्सूड्ड काते हैं और बेटामिन वाली चीज बहुत कम खाते हैं इसके कारण आपको पेड़की समस्यादी पेट की अब देखेंगे कि कोई विएकटिक कोई बीब पैसेंट की तीस साल हो रहां है आज 30 साल में ही पेसेंटों को कब्ज की समस्या देखी जा रही है और यही कब्ज उनका बढ़ता जा रहा है और क्रोनिक कंडिसन दे ले रहा है मतलब पुराने कब्ज की बिमारी उनको होती जा रही है साथ में आपको मैं धो मेडिसिन बताने वाल आप ये दो मेडिसिन वे सकते हैं सबसलिए अब को मीडि सिर्गी बारे में बताक़ द erzählt तो कौफिले नहीं कर नक्सट उनकृने से नफिलनी है लेना है और नाइट में दो डॉप लेना है और लगा तार लेना है कैफ बिल्कुल नहीं करना है और नेक्स टॉनिक आपको यूज करना है तो इस टॉनिक का नाम है डाइजेस्टर टॉनिक स्वावी कंपनी का है बहुत इफेक्टिव है यह देखिए इस टॉनिक को आपको टीन टाइम इस्तेमाल करना है मॉनिंग आफ्टरनून नाइट दो दो चमच इस्तेमाल करना है जब भी आप नेक्स मॉमी का मैडिसन लेते हैं या कार्बोवेज मैड इस इनको लीजेगा और टॉनिक आप ले सकते हैं आदे गंटे के बाद और आदे गंटे बाद ही आपको च्खाएगा बैने आपको डाइजेस्टर टॉनिक बताई हूं यह टॉनिक सुगर फिरी है मतलब जिनको सुगर है तो ऐसे पेसेंट विल्पल इस टॉनिक को यूज कर सकते हैं बहुत एफेक्टिव हैं उनकी सुगर भी नहीं बढ़ेगी और उनको कब्ज की समस्या और उनके कब्ज की समस्या भी ठीक हो जाएगी यह सिरफ सौभी कंपीनी का है तो आप इसे बिल्कुल एजली पर्चस कर सकते हैं थोड़ा सा आपको महंगा पड़ेगा ल मतलی कब्ज की समस्या फिरा अभी मतली को चीज को मतली है इस कंडीशन में आप इस सरे को विजो कर सकते हैं बहुत यह तो अच्छा नएक TP